हेलो फैंड्स कैसे हैं अप फिट फेंटेस्टिक कॉंगेट्स आप लोग है अपनी स्कॉल ट्रेनिंग का हाफ्स ज्यादा पाथ कवर कर लिया है तो कंटीनू कर तब में ट्रेनिंग को और मूव करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे आज हम स्टेडी के देंगे ऑल्टर कमांड क के लिए कॉंची कमांड और कमांड आपकी लिए काफी यूसफुल क्यों सिप्वोज हमाजे पास एक डाटाबेस है डाटाब्स है बेटा जून स्टार्टिंग से लेके चल रहे हैं एक टेबल इसके इनदर स्टूडेंटूडेंट इन्फो जासे रोल लंबर नेम फिजिक Presse marks, Chemistry marks and Maths marks. अब हम लोग ने डाटावेस बना दिया, टेबल बना दी और फिल्स केरेट कर दी. अब क्या है कि हमें बाद में ध्यान आया कि हमने इसमें एक कॉलम भी आड़ करना था. बट जब हमने टेबल क्रेड करी उस तरह हम लोग भूल गे. अब हमें वो columns में add करना है तो alter means हम अपने table को alter करेंगे कुछ इसमें नया चीज एड़ करेंगे अब कोई extra इसमें column में जो है वो extra है तो आपको लग रहा है कि कोई use नहीं है इसका तो आप इस command की help से उसको delete भी कर सकते हैं particular एक column को अब मैं कहाँ कि पूरा का पूरा column में drop हो जाएगा ऐसे ही आप अगर आप लोग निसका नाम रखा है name आपको name चेंज करना है तो आप इसका column का name भी चेंज जा सकते हैं या फिर डाया टाइप आप से गलती से कुछ और रख दिया तो उसको change करना है तो वो भी हो सकता है तो alter command आपके लिए लिए लोगी table को कुछ नया add करने के लिए table में यह तो पहले से है उसको drop करने के लिए इसके निदर हम study करेंगे add drop change and modify add, drop, change and modify first हम पिक करते हैं add को add को add किसलिए कि हमारे पास table है अगर हमें के नया column add करना है इसमें जो कि starting में हम भूल रहे थे यह हमने requirement नहीं थी यह requirement अभी आई उस column की तो add से हम अपनी table के अंदर एक नया column add कर सकते हैं पर syntax check करेंगे इसका syntax क्या है syntax है इसका alter table table name alter table table name then add column column name and data type and constraint syntax और कोलम add करना है कोलम है उसका और होबीज का होबीज हमने लिखा यहां पे अपने अपने लिखा आप मेंट अपने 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 लिखाएं यहां पे वार्गट अगर अपने अपने 20 वार्गट क्लोज अगर आपको कोई constant available करवाना है इसको तो अब लिख सकते हैं otherwise ज़रूरी नहीं है semicolon and enter semicolon and enter जैसे आप इसको enter करेंगे उसके बाद एक command हमने study करी दी table का structure देखने के लिए कुझसी? desc space table name describe student info semicolon and enter तो आपको जो stressor देखेगा इसका पहले था यह five column available थे अब हमने एक और add कर दिया हमें hobbies तो वो इसके बाद आपको show हो जाएगा clear? कुछ वज़ेने इसके लब इसको हम use कर सकते हैं यह से alter table table name student info student info add column कि हमें add करना है column like Hindi marks Hindi marks लेयर टाइप लिखा हमने int तो यहां पर आप लिख सकते हैं अब जैसे यह किया था हमने तो जो यह column जो हमने add कराना है वो name के बाद आजाए name के बाद आजाए यह physics marks के बाद आए यह फिर chemistry marks के बाद आए तो आप यहां पर mention कर सकते हैं हमें लिखा हमें पर alter table student info add column Hindi marks कि हमने यह add करना है रेयर टैप्स का यह है बट हमें चाहिए वो कहां पर नेम के बाद यहां पर लिख सकते हो after after name semicolon and enter तो अब जो यह column add होगा कौन सा Hindi marks का वो add होगा नेम के बाद by default हमने अभी add कि अधा वो add हो था हमारा match marks के बाद क्योंकि वो last में लेता है अब हम चाहिए कि नेम के बाद आए हमने particular message mention किया उसको कि हमें after name चाहिए after name चाहिए हमें तो जैसे हम एंटर करेंगे दोबाय टाइप करें इसको describe table name तो आपको जो column दिखेगा वो name के बाद शोगा clear ऐसे ही अगर आपको यहां पर लाना है last में लाना है तो आप लिख सकते हैं यहां पर alter table student info table name है table name compulsory है then add column add column हमें लिखने है उसकी space first semicolon and enter अपनी कहां पर आप बोला हमने उसको कि रोल लॉंबर से पहले नहीं बोला बट हमने बोला कि first तो रोल लॉंबर हमारा first column है तो इससे पहले जाएगा यह कुन सा student id अगर आप बाइड डिफोल ऐसे लिखेंगे alter table student info add column hobbies data type द्रेकर तो एक column add होगा हमारे table में जो कि last में जाएगा फिर देखा हमने कि हमें column add करना है बट particular position पर या फिर किसी के बाद करना है हमें जैसे कि name के बाद physics marks के बाद तो हमने यह पर लिख दिया alter table student info add column hindi marks data type int after name कि हमें name के बाद column चाहिए है फिर देखा हमने कि अगर में starting में चाहिए तो alter table student info add column student id int data type and first कि first number के जाएगा यह के लिए तो यह थी alter command अभी हमने इसका first part देखा कि कि अगर हमें कोई नया कोलमेट करना है तो वह कैसे होगा अब मुवदे पैटिकल पे वहाँ पे स्कुईरी को एक्जियूड करते हैं कर दो